इस वीडियो में शेयर करने वाली हूं कि आप अपने टाइनी बंस को कैसे पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं वह भी सिर्फ चार से पांच दिन चार से पांच दिन मैं अपने एक्सपिरियंस के सबसे आपको बता रही हूं हो सकते आपको सेवन डेज लग जाए उससे जादा मुझे नहीं लगता क्या और इससे पहले भी मैंने टाइनी बंस के ऊपर एक वीडियो बनाया हुए जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया था मै आने कैसे अपनी बंस को क्या है जो कि बहुत ही जादा एक्षक्टिव है मेरे लिए तचलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हमें चाहिए मुलतानी मित्टी जो भी मुलतानी मित्टी अप यूज करते हैं आप वो ले ले ठीक है तो यह आप देख सकते है मैंने ले लिया है मलतानी मिट्टी गाइस जो मलतानी मिट्टी होता है यह आपकी टाइनी बंस को कम्प्लीटली ड्राय आउट कर देता है अगर आप चाहे तो इसको एक दिन के गैप भी उस कर सकते हैं लेकिन मैं यही कहूंगी कि आप इसको लगातार यूज कीजिए चार से देता है और फिर वो दीरे दीरे गायब हो जाते हैं अगर मैं अपनी बात करूँ तो अभी तक दो से तीन बर जब भी टाइनी बंस की प्रॉब्लम होई है मैंने सिर्फ इसे और बेसन को यूज किया है टाइनी बंस के लिए यह दोनों आमेजिंग होता है यार अमेजिंग के लिए comfortable है तो आप लेमन जूस एड़ करें बिना कुछ सोचे समझे कुछ नहीं होता कोई आपकी स्कीन कुछ नहीं जलती कि क्या है तो जो लोग यह बोलते हैं लेमन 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 यार कुछ नहीं होता मैं क्लास 10 से यूज कर दियो लेमन जूस लेमन जूस को डिरेक्टली यह बेड़े अपको बने लेमन जूसेट कर दो कुछ साईड एफक्ट में अराम से अराम से लेमन जूस आट किजिये थोड़ा सा बेसन हल्दी लैमन जूस और उसको मिख्स करते आप अप्लाई कर लिजिय किसी चीज को आप इलकुल जैसे मैंने मुलतानी मिटी को आपको चार से पांच दिन कंटीनिव रखिए या जब तक ठीक नहीं हो जाता चार से पांच दिन मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मेरे हिसाब से तो इतना ही लगने चाहिए आपको दिन लेकिन ठीक है सबकी स्किन प्रॉब्लम अलग-अलग होती है तो हो सकता आपको कुछ दिन ल लेकिन अगर आपको मुल्तानी मिट्टी सूत करता है तो भई इससे बहतर कुछ भी नहीं मिलेगा आपको टाइनी बंप को क्योर करने के लिए तो देखिए यह आपने ले लिया मुल्तानी में अब हम इसमेट करेंगे लेमन ज्यूस इसमें मैं पानी बिल्कुल एडनी करत है कि एक अच्छा सा पेस्ट हमारा रेडी है यह लेमन जीस को अपने चाहरे पर अप्लाई करने से इतना क्यों ड़ते है लेमन अगर सूत कर रहा है तो एड़ किजिए नहीं कर रहा है सिंप्ली वाटर एड़ किजिए अप्लाई कर लीजिए बेसन में अगर आप दही भी वह भी बहुत अच्छा रिजर्ट देता है तो यह मैंने मुलतानी मिट्टी को मिक्स कर लिया है देख सकते हैं अब आप जहां भी टाइनी बंस की प्रॉब्लम है अप्लाई कर लीजिए ठीक है जहां भी प्रॉब्लम है अराम से इसको अप्लाई कर लीजिए और 10 मिनट्स के लिए रहने दीजिए आपके टाइनी बंस को ना कंप्लीटली ड्राइ आउट कर देगा एं तीन से चार दीन में टाटा बाइ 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 तो यह आप देख सकते हैं मैंने इसमें लेमें जूसेट कर लिया मेंक्स किया एंड देन जस्ट अप्लाई कर ले स्कोप में कीजिए ताइनी बंस तो ठीक होंगे एकने पिंपल जो होते हैं वह भी बंद हो जाई है साथ यह अगर आपको उपन पोर्स की प्राबलम है उसके लिए भी मुलतानी में टिप बेस्ट है तो इसे ट्राइ कीजिए तो यह मैंने अप्लाई कर लिया अब इसके बाद आप इ वीडियो अच्छा लगाओगा वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को कर लिया लाइक मैं मिलती हूँ आप से अगली वीडियो में तिल देन बाई